हाय गाइस, तो चलो बात करते हैं Menstrual Cycle की, जो अपनी एनसीईआरटी में दे रखी है और उसी के ही बेसिस पे हम इसको पूरा पढ़ेंगे। नो एक्स्ट्रा चीज़, कुछ भी नहीं। सिर्फ पहले हम उससे पहले बात करते हैं ये जो ग्राफ दे रखा है या जो डायग्राम दे रखा है यहाँ पे अपनी एनसीईआरटी में, इसको पहले समझते थोड़ा बेस क्रिएट करते हैं, बाकी चीज़ें अपने आप समझ आ जाएंगी हम लोगों को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो जो हमारा Menstrual Cycle है ना, उसके चार फेजेस होते हैं। सबसे पहला होता है menstrual phase, then follicular phase, ovulation and then luteal phase. अब हम जानते हैं कि ये कितने कितने दिन के बीच में हो रहा है। तो सबसे पहले जो मेंस्ट्रुअल फेज़ है वो यहाँ पे ग्राफ में दिखा रखा है, वन से फाइव डे के बीच में हमारा जो मेंस्ट्रुएशन होता है वो होता है, ठीक है। पर जो थियरी है उसमें आप देखोगे थ्री टू फाइव डेज़ के बीच में हमारा मेंस्ट्रुअल फेज़ हो रहा है, ओके। तो यहाँ पे हम ऐसा मानते हैं कि ये वन टू फाइव डेज़ पे हमारा मेंस्ट्रुएशन हो रहा है। अब जैसे ही हम सिक्स टू थर्टीन डेज़ पे जाते हैं, यहाँ पे होता है फॉलिकुलर फेज़ और यह proliferative phase, okay, proliferative phase, okay. तो यहाँ प्रोलिफरेटिव का मतलब क्या होता है कि ये जो थिकनिंग है यूट्रीन वॉल की, वो थिकनिंग होती है, थिकनिंग, ओके। यहाँ पे प्रोलिफरेशन होता है, इसका थिकनिंग होता है अपने यूट्रीन वॉल का। अब जैसे ही हम ल्यूटियल फेज़ पे जाते हैं, सॉरी पहले ओव्यूलेशन की बात करते हैं, जैसे ही हम ओव्यूलेशन पे जाते हैं, मतलब फोर्टीन्थ डे पे जाते जाते हैं, तो यहाँ पे होता है ओव्यूलेशन। ओव्यूलेशन में क्या होता है, ग्राफियन फॉलिकल टूट जाता है और उसमें से हमारा जो ओवम है वो बाहर निकल जाता है, ओके। अब फोर्टीन्थ डे के बाद में ये जो थिकनिंग है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि यहाँ पे फॉर्म होता है ल्यूटियम, कॉर्पस ल्यूटियम। तो इसी ल्यूटियम के नाम पे हमें दे रखा है ल्यूटियल फेज़, ठीक है। तो ये है अपना सिक्रेटरी फेज़ और फिर उसके बाद ये साइकिल दोबारा से बिगिन होती है विथ what, menstrual phase. तो ऐसे ऐसे ये चीज़ें हो रही है, साइकिल चल रही है। सबसे पहले मेंस्ट्रुएशन होगा, फिर फॉलिकुलर, फॉलिकुलर फेज़, फिर ल्यूटियल फेज़, फिर दोबारा मेंस्ट्रुअल, फिर फॉलिकुलर, फिर ल्यूटियल, ऐसे ऐसे हो रहा है, ओके। तो इतना हमने समझा कि कितने डेज़ में क्या क्या हो रहा है। ल्यूटियल फेज़ कितने दिन का हो रहा है, fifteen to twenty eight days का हमारा ल्यूटियल फेज़ होता है। ओव्यूलेशन कब हो रहा है, फोर्टीन्थ डे पे हो रहा है। क्यों होता है, क्योंकि एल एच सर्ज होता है। चलो अब इसको साइड रखते हैं, अब थोड़ा डेप्थ में जाते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं what actually this graph is trying to convey, ठीक है। तो चलो स्टार्टिंग करते हैं यहाँ से। यहाँ तो हमें पता ही है कि one two three to five days में हमारा मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, ब्लीडिंग हो रहा है, इतना पता है हमें, उसको ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे पहले स्टार्टिंग करते हैं, ठीक है। फॉलिकुलर फेज़, तो फॉलिकुलर फेज़ किस चीज़ से लिया गया, फॉलिकल्स के डेवलपमेंट से। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फॉलिकल्स होता है वो डेवलप हो रहे हैं। सबसे पहले हमने ओजेनेसिस में अभी जस्ट इसके जो ऊपर का टॉपिक है मेंस्ट्रुअल फेज़ का, उसमें हमने क्या पढ़ा है कि जो प्राइमरी फॉलिकल होता है वो किस में चेंज हो जाता है, सेकेंडरी फॉलिकल में, और सेकेंडरी किस में होता है, टर्शियरी, और टर्शियरी फॉलिकल चेंज हो जाता है ग्राफियन फॉलिकल में। इतना हमने पढ़ा है। अब एक चीज़ और पढ़ लो कि जितना ज़्यादा साइज़ बढ़ता है इसका, किसका, फॉलिकल का, जितना ज़्यादा साइज़ बढ़ेगा वो कितना, उतना ज़्यादा क्या रिलीज़ करता है, एस्ट्रोजन। और जितना ज़्यादा एस्ट्रोजन रिलीज़ होगा उतना ज़्यादा ही हमारा यूट्रीन वॉल का थिकनिंग होगा, वो उतना ज़्यादा थिक होता जाता है। जैसे देखो यहाँ पे ये है प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है, यहाँ पे आप थिकनिंग थिकनिंग क्या है, कम है। यहाँ पे सेकेंडरी फॉलिकल थोड़ी सी बढ़ी, फिर टर्शियरी फॉलिकल थोड़ी और बढ़ी, फिर ग्राफियन फॉलिकल्स में और ज़्यादा बढ़ गई। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा एस्ट्रोजन रिलीज़ कर रहा है ना ये, जितना ज़्यादा साइज़ उतना ज़्यादा एस्ट्रोजन रिलीज़ करते हैं। तो यहाँ पे फॉलिकल फॉलिकुलर डेवलपमेंट में कौन वर्क करता है? F S H. F S H मतलब फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन किस पे वर्क कर रहा है? हमारे फॉलिकल्स पे। और ये फॉलिकल्स क्या सिक्रीट कर रहे हैं? एस्ट्रोजन। और ये एस्ट्रोजन किस पे वर्क कर रहा है? एंडोमेट्रियम की थिकनिंग में हेल्प कर रहा है, ये यूट्रिन वॉल की थिकनिंग में हेल्प कर रहा है। ठीक है, इतना समझा। तो ये कितने दिन के बीच में हो रहा है? ये हो रहा है सिक्स टू थर्टीन डेज़ में। अब जैसे हम फोर्टीनथ डे पे पहुंचते हैं, जो एस्ट्रोजन होता है ना, वो क्या करता है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये हाइपोथैलेमस है, ठीक है, इसको हाइपोथैलेमस समझ सकते हैं, यहाँ पे पिट्यूटरी समझ सकते हैं। अब जो हाइपोथैलेमस है वो क्या रिलीज़ कर रहा है? एस्ट्रोजन इस पे वर्क कर रहा है, जिसकी वजह से हाइपोथैलेमस रिलीज़ करता है G N R H, gonadotropin releasing hormone, और ये क्या रिलीज़ कर देगा? L H and F S H. और यहाँ पे पिट्यूटरी है, ये क्या रिलीज़ कर देगा? एल एच। अब क्योंकि एल एच की मात्रा आप देख सकते हो कितना ज़्यादा बढ़ गया है, इसी को हम कहते हैं एल एच सर्ज, इसी को हम कहते हैं एल एच सर्ज, जो कि फोर्टीन्थ डे पर होता है। तो फोर्टीन्थ डे पे एल एच की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जा रही है, और जिस और उसके साथ साथ एफ एस एच भी बढ़ रहा है, एल एच भी बढ़ रहा है, पर एल एच ज़्यादा बढ़ रहा है। You can see in the diagram L H ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है। तो एल एच बढ़ रहा है, एफ एस एच भी बढ़ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे होता है ovulation on the fourteenth day. Fourteenth day पे क्या हो रहा है? ओव्यूलेशन। ओव्यूलेशन क्या होगा? ग्राफियन फॉलिकल टूट जाता है और उसमें से कौन निकल जाता है? हमारा सेकेंडरी ओसाइट या ओवम, वो निकल के बाहर चला जाता है। कहाँ पे? ये फैलोपियन ट्यूब में वो चला जाता है। और बचता कौन है यहाँ पे? ग्राफियन फॉलिकल टूटा हुआ, जो कि फर्दर चेंज हो जाता है कॉर्पस ल्यूटियम में। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा जो ओव्यूलेशन का फेज़ भी ख़त्म, अब आ रहा है अपना ल्यूटियल फेज़। तो यहाँ पे जो ये ग्राफियन फॉलिकल है, रिमेनिंग ग्राफियन फॉलिकल, वो किस में चेंज हो गया? कॉर्पस ल्यूटियम में। कॉर्पस ल्यूटियम क्या करता है? वो प्रोजेस्टेरॉन को सिक्रीट करता है और साथ में एस्ट्रोजन भी सिक्रीट करता है। अब जिसकी वजह से एस्ट्रोजन सिक्रीट कर रहा है तो इसकी वजह से क्या थिकनिंग और ज़्यादा बढ़ रही है, किसकी? यूट्रस की थिकनिंग और ज़्यादा बढ़ रही है। अब इसने प्रोजेस्टेरॉन भी रिलीज़ किया है, यहाँ पे देखो प्रोजेस्टेरॉन का लेवल बढ़ रहा है, तो यहाँ पे प्रोजेस्टेरॉन क्या करता है, वो वैस्कुलर बना देता है यूट्रस को, एंडोमेट्रियम जो है उसको और वैस्कुलर बना देता है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कितना ज़्यादा ये वैस्कुलर हो रखा है और साथ में इसका जो थिकनिंग है वो भी कितना ज़्यादा बढ़ रखा है। क्यों? क्योंकि कौन कर रहा है ये? कॉर्पस ल्यूटियम। अब जैसे जैसे जितना ज़्यादा बढ़ रहा है उतना ज़्यादा थिकनिंग हो रहा है, पर एक टाइम ऐसा आता है जब एल एच कम होगा। पूरे पूरी लाइफ तो एल एच एकदम हाई लेवल पे तो रह नहीं सकता, कभी ना कभी तो कम होगा ही ना। अब जिस टाइम देखो यहाँ पे देखो ये एल एच यहाँ से यहाँ पे अब कम हो रहा है, जिस टाइम ये एल एच कम होगा उसी टाइम हमारा जो थिकनिंग है वो कम होने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट होने लग जाता है। भाई डीजनरेट हो रहा है तो प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन कौन रिलीज़ करेगा? नहीं रिलीज़ करेगा ना कोई तो। तो अगर कोई रिलीज़ ही नहीं कर रहा तो ये क्या है, टूटना शुरू कर देगा। कौन? अपना जो एंडोमेट्रियम है वो क्या करने लग जाएगा, टूटना शुरू कर देगा ये यूट्रिन वॉल। अब जैसे जैसे ये टूटेगा क्या निकलेगा, ब्लीड ब्लड निकलेगा, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होती है और इसी को हम मेंस्ट्रुअल फेज कहते हैं। तो ये देखो ये फर्स्ट डे है और ये यहाँ से फाइव डे, तो इसके बीच में मेंस्ट्रुअल फेज होता है, ठीक है। यहाँ पे जो एल एच है वो अपना कम हो रहा है, एल एच कम होगा तो ये डीजनरेट हो जाएगा और अगर ये डीजनरेट हुआ तो यहाँ पे हमारा एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन का लेवल भी डिक्रीज़ हो जाएगा, जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, टूटना शुरू कर देगा। अब ये टूटेगा तो अब ब्लीडिंग होगी और इसी ब्लीडिंग का को हम नाम देते हैं Menstrual Cycle. ओके ओके, तो फिर ये टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। जितनी भी थियरी अपनी एनसीईआरटी में लिख रखी है उस सबको हमने इस ग्राफ के बेसिस पे पढ़ लिया है। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हो। Thanks for watching.